Hello guys, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब बढ़िया होंगे। और आज मैं बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन लेके आई हूँ, जैसे मैं डेली लेके आती हूँ, लेकिन बहुत ही इम्पोर्टेंट है आज की इन्फॉर्मेशन। तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो पे बने रहिएगा, पूरे वीडियो पे, ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल पाए। अगर आप पूरी जानकारी लेना चाहते हैं तो मेरे वीडियो को पूरा देखिएगा, ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं रहता है गाइस। एंड अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। एंड अगर मेरे वीडियोज़ आपको पसंद आए तो लाइक एंड शेयर भी कर दीजिएगा। तो गाइज़ आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन के बारे में। मस्टर्ड ऑयल के बारे में मैं आपको बता चुकी हूँ, लेकिन आज मैं आप लोगों को बताऊँगी कि नाभि में तेल लगाने के क्या फ़ायदे होते हैं। नाभि में आ, रात में सोते के टाइम मस्टर्ड ऑयल लगाने से बहुत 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 बेनिफिट मिलते हैं। मैं लगाती करती हूँ और उसके रिज़ल्ट भी देखने मिले हैं मुझे, मैंने प्रैक्टिकल किया हुआ है। सो मैं चाहती हूँ कि जो चीज़ों का फ़ायदा मुझे हुआ है वही चीज़ों का फ़ायदा आपको भी हो। सो मैं चाहती हूँ कि आप लोग भी मस्टर्ड ऑयल अपने नाभि पर लगाएं। और कैसे लगाना है और उसके क्या-क्या फ़ायदे हैं, ये मैं सारी चीज़ें अभी आपको बताऊँगी। सो मेरे वीडियो पे आप लोग कंटिन्यू बने रहिएगा। तो जो नॉवेल है हमारी नाभि, तो नाभि से पूरे शरीर, नाभि जो होती है ना, तो वो पूरे बॉडी के सेंटर में होती है, बीच में होती है और पूरे बॉडी की नसें जुड़ी होती हैं वहाँ से। और जो गर्भनाल होती है तो गर्भनाल भी नाभि से जुड़ी हुई होती है। तो ये मेल फीमेल कोई भी हो, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है ये मस्टर्ड ऑयल। तो मैं आज आज आप लोगों को यही बताने वाली हूँ कि इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं। मस्टर्ड ऑयल में क्या-क्या पाया जाता है ये तो मैं ऑलरेडी पहले ही बता चुकी हूँ, इसका वीडियो मैं बना चुकी हूँ। बट मैं आज बात करने वाली हूँ नाभि में तेल लगाने के फ़ायदे, वो भी मस्टर्ड ऑयल, सरसों का तेल है ना। तो सरसों का तेल हम अपने नाभि पे अप्लाई कैसे करते हैं ये मैं आपको लास्ट में बताऊंगी। आ, लेकिन उसके पहले मैं आपको बता दूं कि ये किस-किस चीज़ में फ़ायदा करता है। अगर आपके पेट में दर्द है, जोरों का दर्द, आपको दस्त हो रहे हैं, तो आप नाभि में रात में सोते के टाइम ऑयल लगा लीजिए, उससे बहुत फ़ायदा मिलेगा। फ़ीमेल को पीरियड के टाइम पे बहुत प्रॉब्लम होती है, पेन होता है, पेट दर्द होता है, तो अगर वो नाभि में सरसों का तेल लगा लेंगी रात में सोते के टाइम तो इन चीज़ों से राहत मिलेगी, दर्द से राहत मिलेगा आप लोगों को। अगर किसी को अपच की समस्या है है ना, डाइजेशन सिस्टम गड़बड़ है और अगर दस्त लग रहे हैं और अगर आप अपने नाभि में सरसों का तेल लगाते हैं तो आपको इन चीज़ों से भी राहत मिलेगी। और सबसे अच्छी बात एक और है, अभी ये सर्दियों का सीज़न चल रहा है गाइस, ठंडी में तो आपको भी पता है कि कभी-कभी शरीर में स्वेलिंग होने हो जाती है, किसी किसी को गर्मियों में भी होती है, बट सर्दियों में ज़्यादातर होता है क्योंकि ठंडी लग जाती है तो ठंड की वजह से आ, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। तो अगर आप सरसों का तेल नाभि पे लगाते हैं तो आपके बॉडी में अगर किसी भी हिस्से में स्वेलिंग है, सूजन है, तो कम हो जाएगी, ठीक हो जाएगी। इनफैक्ट कंटिन्यू आप वन वीक तक लगाएंगे तो ठीक हो जाएगी। अब आपका क्वेश्चन होगा कि हम मस्टर्ड ऑयल कंटिन्यू कितने दिन तक लगा सकते हैं? तो गाइस आप एक हफ्ते कंटि अगर आपको प्रॉब्लम है ज़्यादा तो आप एक हफ्ते कंटिन्यू लगाइए। अगर प्रॉब्लम नहीं है, आप बिल्कुल स्वस्थ हैं, तो एक हफ्ते में एक बार ज़रूर लगाइए। और नाभि में तो बहुत प्रकार के ऑयल लगाए जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें लगाई जाती हैं, लेकिन उनके बारे में मैं बाद में बात करूँगी, नहीं तो फिर वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा। और क्योंकि सबके फ़ायदे अलग अलग हैं, मस्टर्ड ऑयल के फ़ायदे अलग हैं, अदर ऑयल के फ़ायदे अलग हैं, तो मैं आप लोगों को उसके फ़ायदे भी बताऊंगी, अलग अलग ऑयल के फ़ायदे भी जो हमारे बॉडी में फ़ायदा होता है उसके बारे में भी बताऊंगी। वो मैं एक साथ नहीं बता सकती हूँ, बट आज मस्टर्ड ऑयल सरसों के तेल के बारे में मैं बता रही हूँ कि नाभि में अगर आप सरसों का तेल लगाते हैं तो उससे क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। सो, अगर आपको घुटनों में दर्द है, बहुत सारे लोगों को घुटनों का दर्द होता है और दवाइयाँ खा खा के हालत ख़राब रहती है और घुटनों का दर्द भी ठीक नहीं होता है। सो, आप लोग अगर घुटने के दर्द से परेशान हैं, अगर आपको हड्डियों से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो मस्टर्ड ऑयल को नाभि में ज़रूर लगाइए। और जो फेस की स्किन है वो भी ग्लो करती है, फेस की स्किन अच्छी हो जाती है, इनफैक्ट पूरे बॉडी की स्किन अच्छी हो जाती है। अगर आपके स्किन में रूखापन है तो वो मॉइस्चराइज़ हो जाती है स्किन, भले आप ऑयल लगाओ, मॉइस्चराइज़र बॉडी में लगाओ या ना लगाओ, अगर आप रात में सोते टाइम मस्टर्ड ऑयल अपने नाभि पे लगाते हैं, navel पे लगाते हैं तो आपको बहुत ही फ़ायदा मिलता है, आपकी स्किन मॉइस्चराइज़ हो जाती है। अगर आपके फेस पे पिंपल्स हैं तो पिंपल्स भी ठीक हो जाते हैं।
दूसरी बात, सबसे अच्छी बात जो मुझे लगती है कि लिप्स, सर्दियों के टाइम पे लिप्स बहुत फटते हैं। आप देखेंगे कि पपड़ी सी बंध जाती है ऊपर और सूखे सूखे होठ हो जाते हैं। तो अगर आपको भी पिंक एंड मुलायम लिप्स चाहिए हैं तो प्लीज़ आप एक बार मेरे बोलने पे, मैंने ये अप्लाई किया हुआ है इसलिए आप लोगों से बोल रही हूँ, मेरे बोलने पे आप लोग एक बार सरसों का तेल अपने नाभि पे लगाइए कंटिन्यू तीन से चार दिन आपको खुद रिजल्ट देखने मिलेगा, आपके लिप्स एकदम मुलायम हो जाएंगे। और जो ये पपड़ी ऊपर लगी रहती है, हम ऊपर से आ, लिप्स केयर लगाते हैं, वैसलीन लगाते हैं, बहुत सारी चीज़ें लगाते हैं, लेकिन ऊपर से लगाने की चीज़ एक अलग हो जाती है। बट अगर आप कोई चीज़ अंदर से करते हो तो पूरी बॉडी रिपेयर होती है, पूरी बॉडी को फ़ायदा मिलता है और अंदर से जब कोई चीज़ अच्छी होती है वो ज़्यादा अच्छा होता है, ये आपको भी पता है। तो अगर आपको भी अपने लिप्स पिंक एंड मुलायम चाहिए हैं तो आप लोग नाभि में सरसों का तेल लगाना मत भूलिए। मैंने प्रैक्टिकल किया हुआ है, मैंने इस चीज़ को आजमाया हुआ है, सो मैं इसलिए आपको बोलती हूँ सर्दियों के टाइम पे मैं अक्सर सरसों का तेल नाभि में लगाती हूँ, क्योंकि अभी ये सर्दियों का मौसम चल रहा है और सरसों के तेल की तासीर जो होती है वो गर्म होती है। तो ठंड से अगर आपको सर्दी जुकाम हो जाता है, सर्दी जुकाम से परेशान रहते हैं, तो उसके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। अगर आप नाभि में सरसों का तेल डाल लेते हैं कंटिन्यू एक हफ्ते तक तो आपका सर्दी जुकाम में भी बहुत राहत मिलेगा। और आँखों के लिए भी बहुत अच्छा है। आँखों से रिलेटेड अगर कोई प्रॉब्लम है तो ठीक है, <laughs> वो ठीक हो जाएगी, और अगर नहीं है तो होगी भी नहीं। सो इसलिए आप लोग ये मस्टर्ड ऑयल अपने डेली के ये जो दिन में नहीं लगाना है। आप लोग ये सोच रहे होंगे, आप लोगों के दिमाग में चल रहा होगा कि हम किसी भी टाइम लगा सकते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जब आप सोते हैं तो मैं आपको बता देती हूँ कि ये लगाते कैसे हैं, क्योंकि इसके सारे <laughs> फ़ायदे तो मैं बता चुकी हूँ। लेडीज़ों के लिए एक चीज़ और मैं बताऊंगी कि पीरियड के टाइम पे होने वाले पेन से भी राहत मिलता है और गर्भाशय से रिलेटेड जो प्रॉब्लम होती है उसमें भी बहुत बेनिफिट मिलता है, क्योंकि गर्भनाल जुड़ी हुई होती है नाभि से, तो वो भी बहुत फ़ायदेमंद होता है लेडीज़ों के लिए भी। तो प्लीज़ सरसों का तेल ज़रूर अप्लाई कीजिए अपने नाभि पे, अपने navel पे। तो आ, इसको लगाते कैसे हैं वो मैं बता देती हूँ। दिन में आप किसी भी टाइम मत लगाइए, जब आप सोते हैं आपकी बॉडी रिलैक्स करती है, तो जब आप सोते हैं तो दो से तीन बूंद आपको अपनी नाभि पे डालना है ऑयल, दो से तीन बूंद अपने नाभि पे ऑयल डालना है और सीधा लेट जाना है। ऐसा भी नहीं कि आप करवट ले लिए दाएं बाएं तो फिर वो ऑयल गिर जाएगा आपकी नाभि से। पाँच मिनट तक आप सीधा लेटे रहिए नाभि पे ऑयल डाल के, तो बहुत ही आराम मिलेगा। और फिर थोड़ी देर बाद उसको पूरे ऐसे ऐसे जो तेल थोड़ा बहुत बाहर आएगा तो ऐसे ऐसे मल दीजिए। बहुत सारा आपको ऑयल नहीं लगाना है, ऐसा नहीं कि आप पूरा एक ढक्कन डाल दो उस पर तो पूरा बह जाए। तीन चार दो से तीन बूंद में ही काफ़ी हो जाता है, आप उतना ही डालिए और आप ही स्वस्थ रहिए। बहुत सारे बेनिफिट हैं इसके। तो एक मैंने ये लाभ उठाया है तो मैं चाहती हूँ कि आप लोग भी ये लाभ उठाओ, क्योंकि ये गर्मियों का टाइम, सॉरी ये सर्दियों का टाइम चल रहा है और सर्दियों से बचने के लिए हम बहुत सारी चीज़ें करते हैं। तो अगर आप भी इन सब चीज़ों से बचना चाहते हैं, आप भी स्वस्थ रहना चाहते हैं, तो प्लीज़ एक बार ये सरसों का तेल जो है अपने नाभि पे अप्लाई करके देखिए, आपको खुद रिज़ल्ट मिलेगा। और प्लीज़ अगर आपको इससे फ़ायदा मिलता है तो आप लोग मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपके कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। कांटेक्ट मतलब मैसेज कर सकते हैं, मैं उनका रिप्लाई बिल्कुल दूँगी। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही और कल फिर मिलते हैं एक नए नॉलेज के साथ, एक नए नई जानकारी के साथ। तो आप लोग मेरे साथ मेरे वीडियो पे डेली बने रहिएगा, daily blog Mahek ND blog में। तो आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।